ओम श्री ब्रस्पते नम्हा आज सुनिए ब्रस्पती देवता की कथा अगर कथा पसंद आए तो विडियो को लाइक करना मत भूलिएगा पौरानिक कथा के नुसार प्राचीन समय की बात है एक बड़ा प्रतापी और दानी राजा था वह प्रत्य गुरुवार को वरत रखता और पूजा किया करता ये बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती ना वह वरत करती और ना ही किसी को एक भी पैसा दान में देती और र साधू रूपी ब्रस्पती साधू का रूप धारण कर राजा के दर्वाजे पर भिक्षा मांगने गए साधू ने रानी से भिक्षा मांगी तब वह कहने लगी हे साधू माराज मैं तो इस तान और पुर्णि से तंग आ गई हूँ आप कोई ऐसा उपाय बताए जिससे ये सारा धन नस्ठ हो जाए और मैं आराम से रह सकूँ तब साधू रूपी ब्रस्पती देव कहने लगे ये देवी तुम बड़ी विचित्र हो संतान और धन से भी कोई दुखी होता है अगर तुम्हारे पास धन अधिक है तो इसे शुबकार्यों में लगाओ जिससे तुम्ह साधू कहने लगे अगर तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो जैसा मैं तुम्हें बताता हूँ तुम वैसा ही करना ब्रस्पतिवार के दिन तुम घर को गोबर से लीपना अपने केशों को पीली मिट्टी से धूना केशों को धूते समय इसनान करना राजा से हजामत बनवाने क कहना भोजन में मांस मदीरा खाना और कपड़ा धोबी के यहां धुलने डालना इस प्रकार साथ ब्रस्पतिवार करने से तुम्हारा समस्त धन नस्ठ हो जाएगा ऐसा कहकर साधू बने ब्रस्पतिदेव अंतरध्यान हो गए साधू के कहे अनुसार राणी को करते हुए के के वल तीन ब्रस्पतिवार ही वीते थे कि उसकी समस्त धन संपति नस्ठ हो गई अब भोजन के लिए परिवार तरसने लगा एक दिन राजा रानी से बोला है रानी तुम यहीं रहो मैं दूसरे देश को जाता हूँ क्योंकि यहां पर मुझे सभी जानते हैं इसलिए मैं को बिना रानी और दाशी दुखी रहने लगी एक समय जब रानी और दाशी को साथ दिन बिना भोजन के रहना पड़ा तब रानी ने अपनी दासी से कहा यह बड़ी धनवान है तू उसके पास जा और कुछ ले कर आ ताकि थोड़ा बहुत गुजर बसर हो जाए दासी रानी क पूजन समाप कर वह अपनी बहन के घर गई और कहने लगी हे बहन मैं ब्रिस्पतिवार का व्रत कर रही थी तुम्हारी दासी गई परंतु जब तक अथा होती है तब तक न उठते हैं न बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली कहो दासी क्यों गई थी तब रानी कहने लगी बहन हमारे घर अनाज नहीं था ऐसा कहते कहते रानी की आँखे भर आई उसने दासीों समेत भूखा रहने की बात भी अपनी बहन को बताई रानी की बहन बोली देखो ब्रस्पतिदेव भगवान सबकी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं देखो शाय तुम्हारे घर में अनाज रखा हो ये सुनकर दासी घर के अंदर गई तो वहाँ उसे एक घड़ा अनाज का भरा मिल गया उसे बड़ी हरानी हुई क्योंकि उसने तो एक-एक बरतन देख लिया था उसने बाहर आकर रानी को बताया दासी रानी से कहने लगी हे रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम व्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इनसे व्रत और कथा की विधी पूछ ली जाए हम भी व्रत किया करेंगे दासी के कहने पर रानी ने अपनी बहन से ब्रस्पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया भ्रस्पतिवार के व्रत में चने की डाल और मुनक्का से विष्णु भगवान का केले की जड़ में पूजन करे और दीपक जलाएं पीला भोजन करे और कथा सुने इससे भ्रस्पतिदे भगवान प्रसंन होते हैं और मनुकामना पूर्ण करते हैं व्रत और पूजन की विधी बताकर राने की बहन अपने घर लोटाई राने और दासी दोनों ने निश्चे किया कि ब्रस्पति देव भगवान का पूजन जरूर करेंगे साथ रोज बाद जब ब्रस्पतिवार आया तब उन्होंने व्रत रखा गुड़ साल में जाकर चना और गुड़ बीन लाई और उसकी दाल से केले की जड़ तथा विष्णु भगवान का पूजन किया अब पीला भोजन कहां से आये दोनों बड़ी दुखी हुई पर अंतु उन्होंने व्रत किया था इसलिए प्रस्पतिदेव भगवान प्रसन थे एक साधरन व्यक्ति के रूप में वे दो थालों में सुन्दर पीला भोजन लेकर आये और दासी को देकर बोले हे दासी ये भोजन तुम्हारे और तुम्हारी रानी के लिए है इसे तुम दोनों ग्रहन करना दासी भोजन पाकर बहुत प्रसन हुई उसने रानी को सारी बात बताई उसके बात से वे प्रत्येक ब्रस्पतिवार को गुरु भगवान का व्रत और पूजन करने लगी ब्र कारण सभी धन नस्ठ हो गया अब ब्रस्पतिदे भगवान की किरपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर आलस होता है बड़ी मुसीबतों के बाद हमने ये धन पाया है इसलिए हमें अब दान पुर्णि करना चाहिए अब तुम भू के मनिश्यों को भोजन कराओ प्याओ नारे कुल का यश पढ़े तथा स्वर्ग प्राप्थ और पितर प्रसन हो तब दासी की बात मान कर रानी शुभकर्म करने लगी जिससे उसका यश फैलने लगा एक दिन रानी और दासी आपस में विचार करने लगी कि न जाने राजा किस तशा में होंगे उनकी कोई खोज खबर भी नहीं है उन्होंने श्रद्धा पूर्वक ब्रस्पति भगवान से प्रार्थना की कि राजा जहां कहीं भी हो शिक्र वापस आ जाएं उधर राजा परदेश में बहुत दुखी रहने लगा वह प्रति दिन जंगल से लकड़ी बीन कर लाता और उसे शेहर में बे हे लकड़ारे तुम इस उन्सान जंकल में किस चिंता में बैठे हो मुझे बताओ यह सुनकर राजा की आँखों में आसु भराए सादू को प्रणाम करके राजा ने अपनी पूरी कहानी सुना दी महत्मदयालू होते हैं वे राजा से बोले हे राजा तुम्हारी पत्नी न ब्रस्पतिवार का व्रत प्रारम कर दिया है अब तुम भी ब्रस्पतिवार का व्रत करके चने की डाल और गुर जल के लोटे में डाल कर केले का पूजन करो फिर कथा कहो यह सुनो भगवान तुमारी सभी कामनाओं को पूर्ण करेंगे सादू की बात सुनकर राजा बोला हे प्रभो लकडी बेचकर तो इतना पैसार भी नहीं मिलता जिससे भोजन के बाद में कुछ बचा सकूँ और मैंने रात में रानी को व्याकुल देखा है मेरे पास कोई साधन नहीं जिससे उसका समचार जान सकूँ फिर मैं कौन सी कहानी कहूँ ये भी मुझको नहीं पता साधु महराज कहने लगे हे राजा मन में ब्रिस्पति भगवान के पूजन वृत का निश्चे करो वे स्वेम तुम्हारे लिए कोई रहा बना देंगे ब्रिस्पतिवार के दिन तुम रोजाना की तरह लकडिया लेकर शहर में जाना तुम्हें रोज से दोगुना धन मिले जिससे तुम भलिभाती भोजन कर लोगे और प्रिस्पतिदेव की पूजा का समान भी आ जावेगा जो तुमने प्रिस्पतिवार की कहानी के बारे में पूछा है वे इस प्रकार है प्राचीन काल में एक बहुत ये निर्थन ब्रहमट था उसके कोई संतान नहीं थी वह न बड़ी होने लगी प्रातहकाल इसनान करके वे भगवान विष्णु का जब करती ब्रिस्पतिवार का व्रत भी करने लगी पूजा पाठ समाप कर पार्शाला जाती तो वे अपनी मुठी में जो भरके ले जाती और पार्शाला के मार्ग में डालती जाती लोटते समय वही जो स्वर्ण के हो जाते तो उनको बीन कर घर ले आती एक दिन वे बालिका सूप में उन सोने के जोगों फटक कर साफ कर रही थी कि तब ही उसकी माने देख लिया और कहने लगी हे बेटी सोने के जोगों फटकने के लिए तो सोने का सूप भी होना चाहिए दूसरे दिन गुरवार था कन्या ने व्रत रखा और ब्रस्पति देव से सोने का सूप देने की प्रार्थना की ब्रस्पति देव ने उसकी प्रार्थना स्विकार कर ली रोजानक की तरह वे कन्या जो फैलाती हुई पाठशाला चली गई पाट शाला से लोट कर जब वे जोबीन रही थी तब रिस्पतिदेव की कृपा से उसे सोने का सूप भी मिल गया उसे वह घर ले आई और उससे जोव साफ करने लगी परंत उसकी मां का वही धंग रहा एक दिन की बात है वह कन्या सोने के सूप में जोव साफ कर रही थी उसी समय उस नगर कर राजकुमार वहा से निकला कन्या के रूप और कार्य को देखकर वह उस पर मोहित हो गया राजमहल आकर वह भोजन तथा जल त्याग कर उदास होकर लेट गया राजकुमार द्वारा अनजल त्यागने का समचार ग्यात हुआ तब वह अपने मंत्रियों के साथ अपने पुत्र के पास गया और कारण पूछा राजकुमार ने राजा को उस लड़की के घर का पता भी बता दिया मंत्री उस लड़की के घर गया मंत्री ने ब्रहमण के समक्ष राजा की ओर से निविदन किया और कुछी समय बाद ब्रहमण की कन्या का विवा राजकुमार के साथ संपर्न हो गया कन्या के घर से जाते ही ब्रहमण देपता के घर में पहले की तरह गरीबी का निवास हो गया एक दिन दुखी होकर ब्रहमन अपनी पुत्री से मिलने गए बेटी ने पिता की दुखी अवस्था को देखा और अपनी मा का हाल पूछा ब्रहमन देपता ने सभी हाल कह सुनाया तब कन्या ने बहुत सधन दे कर अपनी पिता को विदा कर दिया लेकिन कुछ दिन के बाद फिर वही हाल हो गया ब्रहमन फिर अपनी कन्या के यहां गया और सभी हाल कहा तो पुत्री बोली है पिता जी आप माता जी को यहां लिवालाओ मैं उन्हें वह विधी बता दूँगी जिससे गरी भी दूर हो जाए ब्रहमन देवता अपनी पत्नी को साथ लेकर अपनी पुत्री के पास राजमहल पहुँचे तब पुत्री अपनी मा को समझाने लगी हे मा तुम प्रात्यकाल इस नानादी करके विश्णु भगवान का पूजन करो तो सब दरिदिरता दूर हो जाएगी परंत उसकी माने उसकी एक बात भी नहीं मानी वह प्रात्यकाल इठकर अपनी पुत्री की बची जूठन को खा लेती थी एक दिन उसकी पुत्री को बहुत गुसा आया उसने अपनी मा को एक कोट्री में बंद कर दिया प्रात्य हयों से श्नानादी करा के पूजा पाठ करवाया तो उसकी मा की बुद्धी ठीक हो गई इसकी बाद वे नियम से पूजा पाष्ट करने लगी और प्रत्येक ब्रस्पतिवार को वृत भी रखने लगी इस व्रत के प्रभाव से मृत्य के बाद वे स्वर्ग को गई वे ब्रहमर्ट देपता भी सुक पूर्वक इस लोग का सुक भोग कर स्वर्ग को प्राप्थ हुए इस तरह कहानी कहकर साधू बने देपता वहां से आलोप हो गई दीरे दीरे समय बीतने पर फिर ब्रस्पतिवार का दिन आया राजा जंगल से लकड़ी काट कर शहर में बेचने गया उसे उस दिन और दिनों से अधिक धन मिला राजा ने चनागुर आदिला कर ब्रस्पतिवार का व्रत किया उस दिन से उसके सभी क्लेश तूरवे परन्तु जब अगले गुरवार का दिन आया तो वह ब्रस्पतिवार का वरत करना भूल गया इसी कारण ब्रस्पति भगवान नराज हो गए उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यगी का आयोजन किया था तथा अपने समस्त राजी में घोशना करवा दी कि सभी मेरे यहां भोजन करने आये किसी के घर चूला ना जले और इस आग्या को जो ना मानेगा उसको फांसी की सजा दी जाएगी राजा की आग्या नुसार राजे के सभी निवासी राजा के भोज में सम्मिलित हुए रानी को निश्चे हो गया कि मेरा हार इसी लकड़ारे ने चुरा लिया है उसी समय सैनिकों को बुलवा कर उसको जेल में डलवा दिया अब लकड़ारा जेल में विचार करने लगा कि न जाने कौन से पूर्वजनम के कर्म से मुझे ये दुख प्राप्त हुआ है और जंगल में मिले साधू को याद करने लगा ततकाल ब्रस्पतिदेव साधू के रूप में प्रकट हो गए और कहने लगे अरे मुर्ख तु उन्हें ब्रस्पतिदेवता की कथा नहीं की उसी कारण तुझे ये दुख प्राप्त हुआ है अब चिंता मत कर ब्रस्पतिवार के दिन जेल खाने के दर्वाजे पर तुझे चार पैसे पड़े मिलेंगे उनसे तु ब्रस्पतिवार की पूजा करना तो तेरे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे अगले ब्रस्पतिवार उसे जेल के द्वार पर चार पैसे मिले राजा ने पूजा का समान मगा कर कथा कही और प्रसाद बाटा उसी रात में ब्रस्पतिदेव ने उस नगर के राजा को सपन में कहा हे राजा तुने जिसे जेल में बंद किया है उसे कल छोड़ देना वह निर्दोश है राजा प्रात्यकाल उठा और खूटी पर हार टंगा देखकर लकड़ हारे को बुलाकक शमा मांगी तथा राजा के योगी सुन्दर वस्त्र आपुशन भेटकर उसे विदा किया गुरुदेव की आगिया के अनुसार राजा अब अपने नगर को चल दिया राजा जब नगर के निकट पहुँचा तो उसे बड़ा ही आश्चर हुआ नगर में पहले से अधिक बाग, तलाब और कुए तदा बहुत सी धर्मशालाएं मंदिरादी बने हुए थे राजा ने पूछा ये किसका बाग और धर्मशाला है तब नगर के सभी लोग कहने लगे ये सब राणी और दासी द्वारा बनवाए गए हैं राजा को आश्चर हुआ और गुस्सा भी आया कि उसकी अनुपस्थिती में राणी के पास धन कहां से आया होगा उधर जब राणी ने ये खबर सुनी कि राजा आ रहे हैं तो उसने पनी दासी से कहा ये दासी देख राजा हमको कितनी बुरी हालत में छोड़ गए थे वो हमारी ऐसी हालत दे कर लोटना जाएं इसलिए तू दरवाजे पर खड़ी हो जा राणी की आग्या नुसार दासी दरवाजे पर खड़ी हो गई और जब राजा आये तो उन्हें अपने साथ महल में लिवा लाई तब राजा ने क्रोध करके अपनी तलवार निकाली और पूछने लगा बताओ ये धन तुम्हें कैसे प्राप्थ हुआ तब राणी ने सारी कथा कह सुनाई राजा ने निश्चे किया कि मैं रोजाना दिन में तीन बार कहानी कहा करूँगा और रोज ही व्रत किया करूँगा अब हर समय राजा के दो पट्टे में चने की दाल बंधी रहती तथा दिन में तीन बार कथा कहता एक रोज राजा ने विचार किया कि चलो अपनी बहन के यहां हो आएं इस तरह निश्चे करके वह राजा घोडे पर सवार होकर अपनी बहन के यहां चल दिया मार्ग मेर्स ने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिये जा रहे हैं उन्हें रोग कर राजा कहने लगा अरे भाईयो मेरी ब्रिस्पतिवार की कथा सुन लो वे बोले लो हमारा तो आदमी मर गया है इसको अपनी कथा की पड़ी है परन तो कुछ आदमी बोले अच्छा कहो हम तुम्हारी कथा भी सुनेंगे राजा ने दाल निकाली और अपनी कथा कहनी शुरू कर दी जब कथा आधी हुई तो मुर्दा हिलने लगा जब कथा समाप्त हुई तो राम राम करके वह मनुष्य खड़ा हो गया राजा आगे बढ़ा उसे चलते चलते शाम हो गई आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला राजा ने उससे भी कथा सुनने का आगरह किया लेकिन वे नहीं माना राजा आगे चल पड़ा राजा के हटते ही बैल पचार खाकर गिर गए और किसान के पेट में बहुत जोर से दर्द होने लगा उसी समय किसान की मा रोटी लेकर आई उसने जब देखा तो अपने पुत्र से सब हाल पूछा बेटे ने सबी हाल बता दिया बुढिया दोडी दोडी उस गड़ सवार के पास पहुंची और उससे बोली मैं तेरी कथा सुनूँगी तु अपनी कथा मेरे खेत पर ही चल कर कहना तब राजा ने लोट कर बुढिया के खेत पर जाकर कथा कही जिसके सुनते ही बैल खड़े हो गए तथा किसान के पेट का दर्द भी बंध हो गया अब राजा अपनी बेहन के घर पहुंच गया बेहन ने भाई की खूब महमाने की दूसरे रोज प्रात्यकाल राजा जगा तो वे देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे हैं राजा ने अपनी बेहन से पूछा कि ऐसा कोई मनुष्य है जिसने भोजन ना किया हो जो मेरी ब्रिस्पतिवार की कथा सुन ले तब बेहन बोली है भाईया ये देश ऐसा ही है यहां लोग पहले भोजन करते हैं बाद में कोई अन्य काम करते हैं फिर वह एक कुमार के घर गई जिसका लड़का बिमार था उसे मालुम हुआ कि उसके यहां तीन दिन से किसी ने भोजन नहीं किया है राणी ने अपने भाई की कथा सुनने के लिए कुमार से कहा तब वह तयार हो गया राजा ने जाकर ब्रसपतिवार की कथा कही जिसको सुनकर उसका लड़का ठीक हो गया अब तो राजा की प्रशंसा होने लगी एक दिन राजा ने अपनी बहन से कहा बहन अब मैं अपने घर जाओंगा तुम भी दयार हो जाओ राजा की बहन ने अपनी सास से अपने भाई के साथ जाने के आग्या माँगी सास बोली हाँ चली जा मगर अपने लड़के को मतले कर जाना जोकि तेरे भाई के कोई संतान नहीं होती है बहन ने अपने भाई से कहा है भाईया मैं तो चलूँगी मगर कोई बालक नहीं जाएगा तब राजा कहने लेगा कि जब बालक ही नहीं जाएंगे तब तुम भी चल कर क्या करोगी और अपनी बहन को भी छोड़ कर दुखी मन से राजा अपने नगर को लोटाया राजा ने अपने राणी से सारी कथाक बताई और बिना भोजन किये वे शयया पर लेट गया राणी बोली है प्रभो ब्रस्पतिदेव ने हमें सब कुछ दिया है वे हमें संतान भी अवश्य देंगे उसी राद ब्रस्पतिदेव ने राजा को सपन में कहा है राजा उठ सभी सोच त्याग दे तेरी राणी गर्ब से है राजा को ये जानकर बड़ी खुची हुई नवे महिने राणी के गर्ब से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब राजा बोला है राणी इस तरी बिना भोजन के रह सकती है पर अन्तु बिना कहने रह सकती जब मेरी बहन आये तब तो मुझसे कुछ मत कहना राणी ने हा कर दी जब राजा की बहन ने ये शुब समचार सुना तो वह बहुत खुशी हुई और बधाई लेकर अपने भाई के यहाई राणी ने तब उसे आने का उलहना दिया जब भाई अपने साथ ला रहे थे तब तो टाल गई उनके साथ नहीं आई और आज अपने आप ही भागी भागी बिना बुलाए आ गई तब राजा की बहन बोली भाई मैं इस परकार ना कहती तो तुम्हारे गर उलाद कैसे होती ब्रस्पति देव सभी कामनाई पूर्ण करते हैं जो सद्भावना पूर्वक ब्रस्पतिवार का व्रत करता है और कथा पढ़ता है अत्वा सुनता है और दूसरों को सुनाता है ब्रस्पति देव उसकी सभी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं उसकी सदय व्रक्षा करते हैं जो संसार में सत्भावना से गुरुदेव का पूजन और व्रत सचे हर्दय से करते हैं, उनकी सभी कामनाएं वैसे ही पूर्ण हो जाती हैं, जैसे सची भावना से रानी और राजा ने ब्रस्पति देव की कथा का गुणगान किया, तो उनकी सभी इच्छाएं ब्रस्पति द ताकी जै